की शुरुआत करने से पहले ये बहुत ज़रूरी है कि आप हमारा जो पिछला लेक्चर है इसी सीरीज में एनवायर वन आवर का लेक्चर है, लेकिन उसमें आपको जो अंडरस्टैंडिंग बनेगी उसी अंडरस्टैंडिंग पे आगे आज बातें होने वाली हैं। उस लेक्चर में मैंने U N F triple C का पूरा हिस्ट्री कवर किया है कि वो कहाँ से आया था, कैसे आया था, और आज तक के जितने भी कॉप हुए हैं और उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें निकली हैं और इंडिया का क्या उसके हिसाब से अपना कहना है, उस I N D C वगैरह सारा कुछ कवर किया हुआ है, रेड वगैरह भी कवर किया हुआ है। तो आप उस लेक्चर की मतलब समाप्ति किए बिना इस लेक्चर की शुरुआत ना ही करें तो अच्छा होगा, अदरवाइज आपको यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग जो है कम बन सकती है और आपको लगेगा कि एक्सप्लेनेशन कंप्लीट नहीं है, जो कि दोनों को मिला के सप्लीमेंट करके ही कंप्लीट होगा। तो हमने P T three sixty five की शुरुआत की थी क्लाइमेट चेंज के टॉपिक से, और क्लाइमेट चेंज के टॉपिक में हमने पिछले लेक्चर तक, इनफैक्ट फिफ्थ लेक्चर तक ही सारा कंप्लीट कर लिया था, और सिक्स्थ लेक्चर में हमने एक कन्वेंशन की बात की थी U N F triple C की। तो वहीं से कहानी की आज शुरुआत होगी। देखिए 1.2 टॉपिक में हमें कन्वेंशंस एंड अदर इनिशिएटिव्स पढ़ने हैं, किससे, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। इसमें 1.2 टॉपिक में हमें देखना है यूनाइटेड नेशन के कन्वेंशन, जिसमें हमें कॉप 25 जो मीटिंग हुई थी लास्ट ईयर उसकी बात करनी है। लेकिन कॉप 25 कोई कन्वेंशन नहीं है, ये कॉन्फ्रेंस है। इसके पीछे जो कन्वेंशन है वो U N F triple C है, वो पिछले लेक्चर में डिटेल में कवर किया हुआ है। फिर हम यहाँ पे पढ़ेंगे कार्बन मार्केट्स के बारे में कि वो कैसे उनका पेरिस वाले डील से रिलेशन है, वो पढ़ेंगे, छोटा सा टॉपिक है। आगे जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो मैं आपको अगले लेक्चर में अलग से पूरा बताऊंगा, जबकि यहाँ पे एक ही पेज का है, क्योंकि मुझे शंकर आईएएस की मदद लेके और कहीं से मदद लेके आपको पूरा का पूरा जो ओजोन लेयर का डिप्लीशन है वो कैसे होता है, क्यों होता है और उसके क्या उपाय हैं वो बताना है। तो वो और साथ में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल मैं अगले लेक्चर में फिनिश करूंगा। फिर तीन पेज का अदर ग्लोबल इनिशिएटिव है वो भी मैं अगले लेक्चर में कवर करूंगा। तो प्रोबेबली ये half an hour half an hour करके डेढ़ घंटे का ये पूरा मटेरियल होगा और इससे आपका page number ten climate change finish कर लेंगे। तो सबसे पहले देखिए यूएन का कन्वेंशन और उसे हमें हमें देखना है कॉप 25। कॉप 25 कन्वेंशन नहीं है, कॉप 25 तो मीटिंग है। पीछे जो कन्वेंशन है इसके बैकग्राउंड में वो है U N F triple C, that is United Nation Framework Convention on Climate Change. तो ये U N F triple C news में क्यों है कि रिसेंटली लास्ट ईयर 2019 में conference of the party COP 25 कराई गई। वो कराई गई किसके फ्रेमवर्क कन्वेंशन में, U N F triple C के, United Nation Framework Convention for Climate Change. ये जो कॉप 25 हुआ ये कराया गया स्पेन के मैड्रिड में। तो लोकेशन तो ज्योग्राफिकल मैड्रिड थी, लेकिन जो प्रेसिडेंसी थी जिसने जिम्मेदारी निभाई थी इसकी वो थी चिली। चिली साउथ अमेरिका का कंट्री है जिसकी बहुत लंबी कोस्ट लाइन है। यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि दुनिया में सबसे बड़ी लंबी कोस्ट लाइन किसकी है, आप बताइए, दो सेकंड सोचिए, सोच लिया आपने, कनाडा है। ओके, साथ ही साथ जब ये कन्वेंशन हुआ U N F triple C का कॉप 25, तो इसमें सी एम पी 15 भी हुआ और सी एम ए 2 भी हुआ। इसकी डिटेलिंग पीछे की गई है। जो पार्टीज क्योटो प्रोटोकॉल के अग्रीमेंट में हैं उनको, उनकी मीटिंग को यही U N F triple C की जो कॉप की मीटिंग होती है उसके अंदर ही वो सब ग्रुप होता है, उनकी मीटिंग को सी एम पी बोलते हैं। तो उस हिसाब से क्योटो प्रोटोकॉल का अगर आप साल जोड़ लें तो सी एम पी 15 था।
और पेरिस के कन्वेंशन का, सॉरी पेरिस के अग्रीमेंट बोलते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल बोलते हैं और पेरिस को अग्रीमेंट बोलते हैं। तो पेरिस अग्रीमेंट को बोलते हैं सी एम ए टू। जो भी पार्टीज ने इसको अग्री किया था पेरिस अग्रीमेंट को, उनकी मीटिंग को सी एम ए बोलते हैं। ये भी सी एम पी की तरह कॉप 25 के अंदर ही हुआ, लेकिन ये सी एम ए टू था। अब आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे कि पेरिस डील हुई थी 2015 में और रेटिफाई हो गया था 2016 में। तो 16 में पहला सी एम ए वन होना चाहिए था, 17 में 2 होना चाहिए था, 18 में 3 होना चाहिए था और 19 में 4 होना चाहिए था। तो यहाँ से आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं बनेगी। लेकिन 16 वाला जो था उसको सी एम ए वन वन बोला गया था, 17 वाला जो था उसको C M A one two बोला गया था और 18 वाला जो था उसको C M A one three बोला गया था। तो उसके सब ग्रुप टाइप के बना दिए। तो इसीलिए जब 19 का हुआ तो सी एम ए फोर ना होने के बजाय वो आपका क्या निकला, वो निकला आपका सी एम ए टू। एजेंडा क्या था कॉप 25 का? ये जो स्पेन के मैड्रिड में कराया गया कॉप 25, उसका एजेंडा ये था, मैंडेट ये था कि U N F triple C को उन रिजॉल्व करना है डिस्प्यूट्स को जो कि पेरिस के क्लाइमेट डील में एक क्लाइमेट पैकेज था। क्लाइमेट पैकेज में carbon market, loss and damage, I N D C वगैरह की बात की गई थी। तो वो सारा जो था पैकेज में उस पर जो डिस्प्यूट्स हो रहे हैं उनको रिजॉल्व करने का था, लेकिन कुछ रिजॉल्व तो हुआ नहीं। तो उस पैकेज में क्या क्या था पेरिस वाले डील में आप सुनिए। सबसे पहले बात की गई थी कार्बन मार्केट की। पेरिस का जो अग्रीमेंट है उसमें एक आर्टिकल 6 है, वहां पे कार्बन मार्केट की बात है। इसकी डिटेलिंग मैं अलग से यहाँ पे नहीं करूंगा क्योंकि विजन ने उसके लिए पार्टिकुलर अगला वाला ही जो आपका टॉपिक है वो पूरा इसी कार्बन मार्केट पे ही बेस्ड है और वो, और वो आर्टिकल 6 पेरिस अग्रीमेंट की ही बात करता है, तो यहाँ देखने का कोई फायदा नहीं है। दूसरा टॉपिक था loss and damage under Paris agreement. Paris agreement में लॉस एंड डैमेज की बात की गई थी। ये लॉस एंड डैमेज का कॉन्सेप्ट मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि वारसॉ इंटरनेशनल ट्रीटी जो थी वहां से आया था, वारसॉ में जो कॉप हुआ था वहां से आया था लॉस एंड डैमेज का कॉन्सेप्ट। लेकिन पेरिस में उस पर कई डेवलप्ड नेशन को बोला गया था कि आप लोग जिम्मेदारियां पूरा करो, तो वहां भी डिस्प्यूट है, उस डिस्प्यूट को भी रिजॉल्व करने की बात थी, वो भी क्लाइमेट पैकेज में आता है। लॉस एंड डैमेज में जो डेवलप्ड नेशन है जिन्होंने पास्ट में काफी पॉल्यूशन किया है और पुअर कंट्री का काफी लॉस एंड डैमेज कर दिया है, इतना कर दिया कि अगर वो एडेप्टेशन करें भी तो भरपाई नहीं होगी, इसी को लॉस एंड डैमेज बोलते हैं। तो अगर ये लॉस एंड डैमेज हुआ है तो ये जिम्मेदारी बनती है डेवलप्ड नेशन की, वो पुअर कंट्री को फंडिंग करें क्लाइमेट क्राइसिस से बचने के लिए। इसी पे कंफ्लिक्ट है, वो कहते हैं कि ऐसा हम नहीं करेंगे, पुअर कंट्री बोलती हैं कि ऐसा करिए। फिर है कि जो हमने पहला जो लेक्चर किया था उसमें ये डिस्कस किया था कि आईएनडीसी को अगर हम 5 गुना बढ़ा दें तभी हमारे क्लाइमेट के टारगेट जो है 2 डिग्री सेल्सियस या 1.5 डिग्री सेल्सियस के अचीव हो पाएंगे। तो यहाँ पे ये भी पैकेज में डिस्कशन करना था कि आपका जो नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन है, जो कि एक वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन होता है, उसको बढ़ाने की बात हो रही है, अगर आपको एमिशन को कर्व करना है, उसको एनहांस करने की बात हो रही है, तो ये सब इसके एजेंडा थे पैकेज में, क्लाइमेट पैकेज में। अब जो आगे सिग्निफिकेंस और आउटकम आएगा तो उसमें हम देखेंगे कि क्या-क्या एजेंडा था जो कि फुलफिल हुआ और क्या-क्या नहीं हुआ। सिग्निफिकेंस क्या है कॉप 25 का?
आपको पता होगा कि पेरिस का जो अग्रीमेंट है उस पर रेटिफिकेशन वगैरह हो चुका है, लेकिन वो जो फोर्स में आएगा, आपको पता होगा कि जो हमारा पहले वाला कमिटमेंट पीरियड टू था वो 2013 से सेवन ये 2020 था, जिसमें कि कुछ हो तो नहीं पाया, लेकिन जनवरी फर्स्ट टू 2020 से पेरिस अग्रीमेंट है जो वो फोर्स में आ जाएगा। तो कॉप 25 जो, जो कि 2019 में हुआ, तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी कि जो रूल बुक जो है, जो आगे पेरिस वाले अग्रीमेंट के हिसाब से 2020 से हमें फॉलो करने हैं, क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए, क्या रूल रेगुलेशन होनी चाहिए एमिशन वगैरह के या फिनांस के, तो उसके पूरा रूल बुक को डिफाइन करना था, डिस्कशन करना था। एक तो ये इसका सिग्निफिकेंस था, हुआ क्या नहीं हुआ देखते हैं। दूसरी बात, ये बहुत अर्जेंट चीज हो गई है कि अब कोई क्लाइमेट क्राइसिस की तो बात ही नहीं, अब क्लाइमेट इमरजेंसी हो गई है। आगे हम पढ़ेंगे तो ये भी पता चलेगा कि कुछ नेशंस ने, इनफैक्ट ग्रेट ब्रिटेन ने, ब्रिटेन ने डिक्लेयर कर दिया है कि क्लाइमेट अर्जेंसी है, वहां पे इमरजेंसी है। तो जो है डिफिकल्ट सिचुएशन हो गई है, क्लाइमेट क्राइसिस से बढ़ के क्लाइमेट इमरजेंसी की बात हो गई है। तो बहुत ज़रूरी था कि कॉप 25 में हम ऐसी चीज़ों को डिस्कस करें जिससे कि क्लाइमेट इमरजेंसी की सिचुएशन जो है कंट्रोल हो पाए। इनके जो डेलीगेट्स थे कॉप 25 के, उन्होंने कमिट किया, डेलीगेट्स मतलब सारे जो नेशंस थे उन्होंने कमिट किया कि ग्लोबल टेम्परेचर को, ये हर बार बोल देते हैं इन बातों को, बस कुछ करते नहीं हैं। ग्लोबल टेम्परेचर को हम लोग जो है 1.5 डिग्री सेल्सियस से के हिसाब से बढ़ने नहीं देंगे, 1.5 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं होने देंगे कंपेयर टू, अच्छा यहाँ पे ये बोला है कि 2050 तक, ये प्री इंडस्ट्रियल की बात नहीं हो रही है, सिंपली ये बोल रहे हैं कि 2050 तक जो ग्लोबल टेम्परेचर है, अच्छा नहीं सॉरी वही बात है, 1.5 डिग्री सेल्सियस को प्री इंडस्ट्रियल लेवल के हिसाब से कंपेयर किया है कि इससे ज्यादा आपके ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में नहीं बढ़ना चाहिए और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंत तक। ऐसे तो मतलब 2 डिग्री सेल्सियस वाले पे भी बात चलेगी, लेकिन अब ये बात बहुत ग्रेव हो गई है। रिसर्चर्स का कहना है कि 2 डिग्री सेल्सियस से कुछ नहीं होगा, सारा ग्लेशियर मेल्ट हो जाएगा, तो आपको 1.5 डिग्री सेल्सियस में ही लिमिट करना होगा। तो अब ये बात बहुत जोर पकड़ रही है कि 2 डिग्री नहीं 1.5 डिग्री पे लिमिट किया जाएगा। तो यही सारे यही सारे जो डेलीगेट्स उन्होंने ये कमिट किया और साथ ही साथ बोला कि कार्बन न्यूट्रलिटी ले आएंगे 2050 तक। इसका मतलब क्या है कि ग्लोबली जितना कार्बन एमिट हो रहा है उतना ही कार्बन नया जनरेट भी हो रहा है, सॉरी मतलब उतना ही कार्बन मतलब हम न्यूट्रलाइज भी कर रहे हैं, सिक्वेस्टर भी कर रहे हैं, ऐसे कहिए स्टोर भी कर रहे हैं। तो वातावरण से पेड़ों के द्वारा या किसी और टेक्निक से, मॉडर्न टेक्निक से हम उतना कार्बन जो है एटमॉस्फेयर से खींच भी ले रहे हैं। तो ओवरऑल जो न्यूट्रलिटी है, ये न्यूट्रलिटी की कंडीशन जो है उन्होंने कमिट किया कि हम 2050 तक हमें लाना चाहिए। और ग्रीन हाउस गैस जो है उनके एमिशन को 2010 के लेवल के हिसाब से अगर कंपेयर करें तो 2030 में 45% जो है ग्रीन हाउस एमिशन हमें रिड्यूस करना है। तो तीन चीजें हो गई यहाँ पे, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लास्ट तक 1.5 डिग्री सेल्सियस का रिडक्शन करना है compare to pre industrial level, carbon neutrality लानी है 2050 तक, और 2030 में 2010 के कंपैरिजन में एमिशन जो है ग्रीन हाउस गैस के 45% रिड्यूस करने हैं।
चूंकि प्रेसिडेंसी चिली थी तो अपनी बात क्यों नहीं करती। चिली का देखिए एक बहुत बड़ा कोस्ट लाइन है, लेकिन सबसे बड़ा किसका मैंने आपको बताया है, चिली का जो है 4000 माइल्स है, ये किलोमीटर नहीं है। तो चिली ने बोला कि चूंकि मेरी प्रेसिडेंसी है तो मेरी भी बात होनी चाहिए, उसका बड़ा कोस्ट लाइन है, तो उसने बोला कि ये ब्लू कॉप कहलाएगा। तो कल को आपको पूछा जाए कि ब्लू कॉप क्या है, तो ब्लू कॉप कॉप 25 था जो हुआ कि मैड्रिड में, लेकिन प्रेसिडेंसी ली थी चिली ने। ऑब्वियसली ब्लू कॉप खाली बोल देने से नहीं होगा, ब्लू कॉप का एक और मीनिंग डिराइव किया गया कि हम फोकस करेंगे ओशंस में, क्योंकि आपको पता है कि ओशन को बहुत प्रॉब्लम हो रही है ग्लोबल वार्मिंग से, वो बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड ले भी लेता है और मरीन इकोसिस्टम जो है वो प्रभावित भी हो रहा है। मैंने आपको ये डिस्कशन किया है बहुत डिटेल में, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है ओशंस को। की आउटकम क्या है, COP adopted the Chile Madrid time for action. चूंकि दोनों नेशन इन्वॉल्व थे तो जो इसका टाइम फॉर एक्शन करके डॉक्यूमेंट बना, हर ज-, हर जगह कॉप का एक डॉक्यूमेंट बनता है, है ना। तो यहाँ जो डॉक्यूमेंट बना वो क्या बना, Chile Madrid time for action. Time आ गया एक्शन लेने का। पहला क्या है, ऑन एमिशन रिडक्शन। इन्होंने क्या बोला डॉक्यूमेंट में, वो बातें डिस्कस करनी है, फिर लॉस एंड डैमेज देखना है, और आगे फिर हमें क्लाइमेट के फाइनेंस पे बात करनी है, फिर कार्बन के मार्केट पे बात करनी है और जेंडर एक्शन प्लान पे करनी है। देखिए सबसे पहले बात होगी एमिशन के रिडक्शन पे। तो यहाँ पे बहुत निराशाजनक बात हुई कि इन्होंने कोई स्ट्रांग लैंग्वेज यूज नहीं की कि जो क्लियर टाइमलाइन बनाएंगे अपने जो आपके आईएनडीसी हैं, जो आपने दिया था इंटेंडेड नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस, वो उसको एनहांस करने की बात हो रही है 2020 में कि इतने से काम नहीं चलेगा। लेकिन जो नेशंस को बोला गया कि आपस में बस बात कर लीजिए, कम्युनिकेट कर लीजिए, लेकिन कम कितने टाइम में करना है उसकी कोई टाइमलाइन नहीं दी गई। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। टेक्स्ट ने क्या किया, पार्टीज को अर्ज किया कि आप जो है थोड़ा देखिए कि एमिशन का जो आपका लेवल है जो आपने आईएनडीसी में बताया है और जितना होना चाहिए था 1.5 डिग्री सेल्सियस के, बोला था ना 5 गुना करना पड़ेगा, तो एक गैप है, उस गैप को जब आप नेक्स्ट टाइम अपना आईएनडीसी अपडेट करोगे, अपडेट कब करना है बताइए आपको पहले, तो जब आप अपडेट करोगे तो आप जो है रिकम्युनिकेट करो और बताओ अपडेट करके कि आपका जो गैप था उसके हिसाब से आपने क्या कदम लिए, लेकिन इसके लिए कोई फिक्स्ड टाइमलाइन नहीं दिया है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट टॉपिक है लॉस एंड डैमेज का, जो कि डब्ल्यू I am Warsaw के कॉप से आया था। जो फाइनल टेक्स्ट है उसमें नोट किया जाता है कि अलग से कोई लॉस एंड डैमेज के लिए उन्होंने फिनांस नहीं बनाया। उन्होंने यही बोला कि जो ग्रीन क्लाइमेट फंड है, जो मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, तो जो फाइनल टेक्स्ट बना उसमें ये बोला गया कि लॉस एंड डैमेज के लिए कोई अलग से प्रोविजन नहीं करेंगे फाइनेंसिंग की। जो पहले हमारा ग्रीन क्लाइमेट फंड है, जो हमने पहले ऑलरेडी आपको पढ़ा दिया है, वही सपोर्ट कर देगा उन एक्टिविटीज को जिनको कि लॉस एंड डैमेज के अंदर डिफाइन किया जा सकता है। और एक सजेशन दिया गया जो आपका जानने की जरूरत नहीं है आपको, कि other funds could do more in this area in future. मतलब बाकी जो जैसे ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी है, एस सी सी एफ है, आपको एक बताया था लीस्ट डेवलप कंट्री के लिए एल डी सी एफ है, इन्हीं सब का यूज करके आप लॉस एंड डैमेज को मैनेज कर लोगे, अलग से कोई फंडिंग नहीं करोगे। फिर चूंकि चिली का कैपिटल सैंटियागो है, तो सैंटियागो नेटवर्क स्टैब्लिश किया गया था। ये किसके अंतर्गत स्टैब्लिश किया गया है?
जो वारसॉ इंटरनेशनल मैकेनिज्म था डब्ल्यू वो कॉप 2013 में हुआ था। उसी W I M Warsaw international mechanism का मतलब होता है लॉस एंड डैमेज की बात करना। तो जो सैंटियागो नेटवर्क स्टैब्लिश कर गया, करा गया हमारे इस कॉप 25 में, उसको बोला गया कि सैंटियागो नेटवर्क जो बनेगा वो वारसॉ इंटरनेशनल मैकेनिज्म का ही पार्ट बनेगा और इससे टेक्निकल असिस्टेंस जो है मोस्ट वल्नरेबल कंट्री को कैटलाइज करके दी जाएगी। To catalyse the technical assistance required by the most vulnerable country. समझ गया ना? जो वारसॉ इंटरनेशनल मैकेनिज्म था उसमें लॉस एंड डैमेज, ओवरऑल हम लॉस एंड डैमेज की बात कर रहे हैं, ठीक है। फंडिंग के लिए कोई अलग से प्रोविजन नहीं है। पहले का जो तरीका है जीसीएफ, एससी, एससी, सीएफ, वही सब यूज करके लॉस एंड डैमेज का काम निपटा दिया जाएगा। लेकिन एक सैंटियागो नेटवर्क स्टैब्लिश किया गया है जो कि वारसॉ इंटरनेशनल मैकेनिज्म जो बना था कॉप 2013 में वारसॉ में कॉप की मीटिंग में, जो सैंटियागो नेटवर्क है उसी का पार्ट बनेगा और इससे जो है मोस्ट वल्नरेबल कंट्री में जिनको कि लॉस एंड डैमेज हुई है उनको टेक्निकल असिस्टेंस दिया जाएगा। अगर क्लाइमेट की फिनांस की बात करें overall, not about loss and damage, overall अगर क्लाइमेट फाइनेंस की बात करें तो नेगोशिएटर्स जो है फेल हो गए। वो फेल कैसे हो गए? Negotiators were unable to agree on when they should take a decision on whether and how work program for the long term finance agenda should continue post, post 2020. 2020 के बाद जबकि पेरिस एग्रीमेंट आ जाएगा एक्शन में, तो उसके बाद जो लॉन्ग टर्म के लिए जो फाइनेंस का प्रोविजन है, उसका जो वर्क प्रोग्राम है, उसको ये वहाँ पे कंफ्लिक्ट हो गया, वो डिसीजन नहीं ले जा पाया कि वो करेंगे कि नहीं करेंगे। पहले तो लॉन्ग टर्म फाइनेंस के लिए ऐसा कुछ वर्क प्रोग्राम लाएँगे कि नहीं लाएँगे, और दूसरा अगर लाएँगे तो कैसे लाएँगे, उसको कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, दोनों चीजों में कंफ्लिक्ट हो गई, तो कुछ भी नहीं हुआ क्लाइमेट फाइनेंस के नाम पे। अगर कार्बन मार्केट की बात करें तो कॉन्फ्रेंस ने कोई रूल नहीं सेट किया कि कार्बन मार्केट जो है आर्टिकल 6 जो पेरिस एग्रीमेंट का है उसके हिसाब से कार्बन मार्केट की बात की हुई है, लेकिन उसके जो रूल्स थे ये यहाँ पे कॉप 25 में कोई भी नहीं बनाए जा सके। तो आर्टिकल 6 जो पेरिस एग्रीमेंट का वैसा का वैसा रखा गया जिसमें कि कार्बन मार्केट की बात है, रूल सेट नहीं हो पाया। और ये बोल रहे हैं कि जो नेक्स्ट कॉप होगा इस साल 2020 में कॉप 26, उसमें जो है हम ये प्रोविजन लाएँगे कि क्या रूल रेगुलेशन फॉलो करने हैं आर्टिकल 6 पेरिस एग्रीमेंट के कार्बन मार्केट को एस्टैब्लिश करने के लिए। जेंडर एक्शन प्लान की बात हो रही है, डिसीजन लाया गया कि एक 5 ईयर जेंडर एक्शन प्लान लाया जाएगा जिसको कि गैप बोलेंगे। ये गैप एमिशन रिडक्शन का नहीं, याद रखिए, जेंडर एक्शन प्लान की बात हो रही है, 5 साल के लिए लाया जाएगा। और आप याद करके बताइए कि कौन सा ऐसा कॉप था जिसमें सबसे पहले जेंडर एक्शन प्लान की बात की गई थी? नहीं याद आ रहा, थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊँगा इसी लेक्चर में नीचे। जो जेंडर एक्शन प्लान उसका ऑब्वियसली काम क्या होगा, सपोर्ट करना जेंडर रिलेटेड डिसीजन और मैंडेट को यूएनएफ ट्रिपल सी के प्रोसेस में। जो जेंडर के इश्यूज हैं उनको भी इन्वॉल्व करें क्लाइमेट से और उनकी भी एक सेइंग हो, यही सब जेंडर एक्शन प्लान में किए जाना है 5 साल। अब यहाँ पे टॉपिक जो ऊपर लॉस एंड डैमेज डिस्कस हुआ था, अलग से भी पिछले लेक्चर में पढ़ा है। लॉस एंड डैमेज का मतलब क्या होता है कि रिच कंट्री जिन्होंने हिस्टोरिकल अपना क्लाइमेट में बहुत ज्यादा असर लाया है, एमिशन किया है, उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लाइबिलिटी है कि वो डेवलपिंग कंट्री जिन पे बहुत ज्यादा क्लाइमेट डैमेज ऑलरेडी हो चुका है, क्लाइमेट क्राइसिस फेल कर रहे हैं, उनकी मदद करें। इसी को बोलते हैं लॉस एंड डैमेज को मदद करना।
अगेन जो आपको बोला कि 2013 का जो कॉप हुआ था वो हुआ था वारसॉ में, और वहां से ही निकला था वारसॉ इंटरनेशनल मैकेनिज्म। वो जो मैकेनिज्म था वो लॉस एंड डैमेज पे था, 2013 में आया है ना कॉप 19 से। Loss and damage associated with adverse effects of climate change includes, ये एक्नॉलेजमेंट क्या है वारसॉ इंटरनेशनल मैकेनिज्म जो लॉस एंड डैमेज पे है कॉप 19 से, उसकी एक्नॉलेजमेंट क्या है? It acknowledge that the loss and damage associated with adverse effects of climate change includes and in some cases involves more than which can be reduced by adaptation. मैं इसको फिर से रिटरेट कर रहा हूँ, सिंपल वर्ड में बता रहा हूँ, बस इसका ये कहना है, एक्नॉलेज करता है कि अगर किसी पार्टिकुलर वल्नरेबल कंट्री, वल्नरेबल कंट्री में loss and damage historical emission बाकी कंट्री डेवलप्ड नेशन के कारण हो चुकी है, इतनी डैमेज हो चुकी है कि कल को वो एडेप्टेशन आप उसको करवा भी दो, कितना भी रिड्यूस कर लो, उसका लॉस एंड डैमेज की भरपाई नहीं होगी, यही है। अब चले आइए कि पिछले इसके पहले कौन-कौन से हुए थे। तो आपका सबसे इंपॉर्टेंट है 2015 का पेरिस अग्रीमेंट, आपको डिटेलिंग की हुई है। पेरिस अग्रीमेंट डेवलप्ड कंट्रीज उनमें अग्री किए थे कि जो लॉस एंड डैमेज है अग्रीमेंट में, उसको उन्होंने बोला था कि हाँ ठीक है हम समझते हैं। Developed countries agreed to include loss and damage in the agreement, बोला कि ठीक है अग्रीमेंट जो बना कॉप 21 उसमें लॉस एंड डैमेज को इंक्लूड तो करेंगे, लेकिन इसके साथ जो आर्टिकल एसोसिएटेड है, जैसे क्लाइमेट फाइनेंसिंग कार्बन मार्केट के लिए कौन सा आर्टिकल है कॉप फिफ्टीन, सॉरी 21 में आर्टिकल सिक्स, सिक्स है, इन्वॉल्व है। उसी तरह लॉस एंड डैमेज के लिए भी एक आर्टिकल होगा, तो उन्होंने उस आर्टिकल को डिनाई कर दिया। जब आर्टिकल को आप डिनाई कर दोगे तो लॉस एंड डैमेज की रिकॉग्निशन लेने से क्या मतलब है? ऑब्वियसली आर्टिकल में फाइनेंस वगैरह की बात होगी तो वो डिनाई कर रहे हैं, तो but only with an added clause that, ऐसे तो अग्रीमेंट में बोला कि हाँ ठीक है लॉस एंड डैमेज रखिए, but only with an added clause that the specific article which relates to loss and damage does not involve or provide a basis for any liability or compensation। कि ठीक है जो आर्टिकल में आपने बोल रहे हो कि इसके बेसिस पे लायबिलिटी या कंपनसेशन देनी है, ऐसा कुछ नहीं है, चलो आर्टिकल को डिनाई नहीं किया, ये बोला कि हमारी कोई लायबिलिटी नहीं है, हम कोई कंपनसेशन नहीं देंगे, बाकी लॉस एंड डैमेज को आप जीसीएफ वगैरह से फंड कर लो चलेगा, लेकिन अलग से पैसे नहीं देंगे। Major COP decisions taken in Paris agreement जो हुआ 2015 में 21 का, और हम अभी पढ़ रहे हैं कौन सा, स्पेन मैड्रिड में 25 का, तो बीच में कौन सा हुआ 22, 23, 24, ऐसे मैंने आपको तो लेक्चर में पहले बताया हुआ है। लेकिन कॉप 22 की बात करें जो कि माराकेश में हुई थी 2016 में मोरक्को में, तो उसको वहां से जो निकला उसको बोलते हैं Marrakesh action plan for climate and sustainable development, दोनों क्लाइमेट भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसमें जो है एडेप्टेशन फंड पे आगे काम करने की बात की गई थी। एडेप्टेशन फंड कैसे बनता है आपको पता है ना, 2% कहां से लेके। मैराकेश जो है वहां का जो एक्शन प्रोक्लेमेशन फॉर our environment and sustainable development है was taken which initiated work on adaptation fund to serve the Paris agreement. Adaptation fund से पेरिस के अग्रीमेंट को सर्व किया जाएगा, कोई और तो फाइनेंशियल मैकेनिज्म थी नहीं। अब चलते हैं कॉप 23 जो कि बॉन में हुआ था जर्मनी में, उसकी चेयरिंग की थी फिजी ने, आपको बताया था वहां पे तालानोवा डायलॉग, तो वहां तो तीन पार्ट में थे, तो इन्होंने तीन पार्ट मैंने बताए थे, एक तो था तालानोवा डायलॉग, और एक था pre 2020 implementation and ambition, और एक था थर्ड जेंडर एक्शन प्लान।
और एक कुछ था शायद स्टॉकिंग की थी। खैर जो यहाँ इंपॉर्टेंट है वो देख लो, बाकी तो पिछले लेक्चर में है। तालानोवा डायलॉग में क्या करना था आपको बता था, बात करनी है ट्रांसपेरेंट मैनर में। तालानोवा डायलॉग फैसिलिटेटिव डायलॉग होता है जो कि चीजों को फैसिलिटेट करे, रोके ना। 2018 में करा जाना था, ये मीटिंग हुई थी 2017 में। तालानोवा डायलॉग किया जाना था 2018 में, जिसमें कि स्टॉक लेने थी कि बाकी सारी कंट्री के जो भी पेरिस क्लाइमेट डील में गए थे उनके कलेक्टिव एफर्ट्स क्या हैं, कितना प्रोग्रेस किया है, लॉन्ग टर्म जो कमिटमेंट उनकी दी है उसके हिसाब से, और बताना है कि उनका preparation intended nationally determined contribution के हिसाब से कितना हो गया है और कितना लॉन्च उन्होंने कंट्री ने कर दिया है। दूसरा वहां पे ये डिस्कशन किया गया था कि प्री 2020 इंप्लीमेंटेशन एम्बिशन देखनी थी। इसमें क्या था, parties agreed that there will be दो स्टॉक चेकिंग होगी, स्टॉक की दो बार डिस्कशन होगी प्री 2020 के पहले, जबकि पेरिस क्लाइमेट डील आ जाना है। तो एक बार तो 2018 में होगी, 2019 में आएगी। तो मैंने इसको ये आपको डिटेल ऐसे किया था कि तालानोवा डायलॉग करेंगे 2018 में, ठीक है, कोई फाइनेंशियल ईयर नहीं है, पूरे साल में जनवरी से दिसंबर। और प्री 2020 इंप्लीमेंटेशन एंड एम्बिशन जो है स्टॉक चेकिंग वगैरह की वो करेंगे 18 से 19, 18 और 19 में, दो साल before the Paris agreement becomes operative in 2020। तो ये सारा मिला जुला के यही देखना है कि आपने कितनी तैयारी कर ली 2020 से पहले पेरिस क्लाइमेट डील को इंप्लीमेंट करने के लिए। थर्ड जो वहां से निकला था बॉन वाले से कॉप 23 से, वो था जेंडर एक्शन प्लान। ये पहला आज तक का यूएनएफ ट्रिपल सी के प्लान में अडॉप्ट किया था जेंडर एक्शन प्लान, और अभी भी किया गया जेंडर एक्शन प्लान, वो 5 साल के लिए, वो कॉप 25 में किया गया था। तो ये दूसरा वाला हो गया जेंडर एक्शन प्लान पे फोकस करने वाला। The first ever gender action plan to the UNFCCC was adopted at COP 23 in Bonn, Germany. अब उसके बाद हुआ था 2018 में कटोविस में, पोलैंड में कॉप 24। इसमें क्या बोला, COP 24 climate conference finalise the, इसमें work programme for the implementation, और इसका ये था कि कॉप 24 क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस जो हुआ था that finalise the work programme. अच्छा, यहीं पे यही चीज मैं मिस कर रहा था। कॉप 23 बॉन में जो हुआ था वहां एक और चीज थी जो मैंने मिस कर दिया था अभी। वहां पे ये बोला गया था कि वर्क प्रोग्राम जो है उसको फाइनलाइज किया जाए पेरिस डील वाले को, लेकिन वो फाइनलाइज नहीं हो पाया था। वो फाइनलाइज कहां जाके हुआ, कॉप 24 में कैटोविस में हुआ। वर्क प्रोग्राम जो था पेरिस डील का इंप्लीमेंटेशन का, उसका फाइनलाइज कर दिया गया कि जब भी पेरिस डील इंप्लीमेंट होगा, मतलब वर्क उसका एक्शन में आएगा, तो उसका जो वर्क प्रोग्राम है उसके इंप्लीमेंटेशन की वो फाइनल हो चुका है। उसमें क्या होते हैं, गाइडलाइंस होते हैं, रूल बुक होते हैं, ताकि हम अपने टारगेट जो हमने सेट किए हैं पेरिस डील में उसको अचीव कर सकें। लेकिन जो मैकेनिज्म कार्बन ट्रेडिंग और कार्बन मार्केट की बात हो रही थी वहां भी कुछ फाइनल नहीं हो पाया। और आप देखेंगे ये चीज कि कॉप 25 में भी फाइनल नहीं हो पाया, बोल रहे हैं कॉप 26 में फाइनल करेंगे कि कार्बन ट्रेडिंग कार्बन मार्केट कैसे चलाना है, जो कि आर्टिकल नंबर 6 में मेंशन्ड है पेरिस डील में। अब यहाँ पे डिटेलिंग है यूएनएफ ट्रिपल सी क्या होता है, यहाँ से भी पढ़ लेते हैं। 1992 में बना था, framework for international cooperation to combat climate change by limiting average global temperature increase करने से बचाने से रोकना है और रिजल्टिंग क्लाइमेट चेंज को रोकना है और उसके इंपैक्ट से बचना है। यूएनएफ ट्रिपल सी रियो कन्वेंशन से आया था और ये दो कन्वेंशन ऐसे थे जो सिग्नेचर के लिए खुल गए थे। एक तो रियो अर्थ समिट में खुला था यूएनएफ ट्रिपल सी, दूसरा क्या खुला था सीबीडी।
या कुछ और था, एजेंडा 21 था, आप देख लेना पिछले वाले लेक्चर से मिला के। इसका दो सिस्टर रियो कन्वेंशन और कौन कौन से हैं, एक तो है United Nation Convention on Biological Diversity, दूसरा कौन सा था United Nation Convention to Combat Desertification UNCCD। Force में कब आया था, उसके दो साल बाद ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 1994 में, और पहला कॉप कब हुआ था 1995 में, कहाँ, जर्मनी में। टुडे इसकी ऑलमोस्ट नियर यूनिवर्सल मेंबरशिप है, नियर यूनिवर्सल, लेकिन ओनली नियर यूनिवर्सल कहाँ मिलेगा आपको, मॉन्ट्रियल में। टोटली नियर यूनिवर्सल आपको मिलेगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में, लेकिन यहाँ भी नियर यूनिवर्सल मेंबरशिप है। इसमें 197 कंट्रीज है जिन्होंने इसको रेटिफाई कर दिया है। किसको, किसको रेटिफाई किया आप बताओ, यही यूएनएफ ट्रिपल सी को। इसके पार्टीज ऑफ द कन्वेंशन बन गए क्योटो प्रोटोकॉल से। यूएनएफ ट्रिपल सी का हेडक्वार्टर मैंने आपको कहाँ बताया था, बॉन जर्मनी में, और सेक्रेटेरिएट वगैरह जो इसका उसको टेक्निकल असिस्टेंस वगैरह देता है और एनालिसिस में मदद करता है, क्लाइमेट चेंज के रिव्यू में मदद करता है, इंफॉर्मेशन रिपोर्ट करता है पार्टीज के लिए, और क्योटो प्रोटोकॉल को इंप्लीमेंट करने में मदद देता है। एक चीज यहाँ पे यह है कि आपके जो हर कंट्री के नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस हैं, इंटेंडेड नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस हैं, वो आप डिपॉजिट कहाँ करते हो, आप यूएन ट्रिपल, यूएनएफ ट्रिपल सी के पास ही डिपॉजिट करते हो, वही उसका डेटा आपके पास रख-, आपका अपना डेटा आपका अपने पास रखता है। ऑपरेटिंग मैकेनिज्म कैसे होता है, देखिए कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टी जो है ये इसकी सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है इस कन्वेंशन की, और all states that are parties of the convention, जिन्होंने भी एग्रीमेंट में साइन कर दिया, कोई भी क्योटो प्रोटोकॉल हो, यूएनएफ ट्रिपल सी से इनफैक्ट कॉप की शुरुआत हो गई थी, कॉप वन वो जर्मनी से, तो जो भी इसके पार्टिसिपेंट उनको कॉप बोलते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज, हर साल मिलती हैं अनलेस पार्टीज डिसाइड अदरवाइज। आज तक ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन अगर वो डिसाइड करें तो किसी साल को छोड़ के दो साल भी मिल सकती हैं, तीन साल भी मिल सकती है, उनकी मर्जी है। सीएमपी क्या होता है, Conference of the Parties serving as the meeting of the, ये आपको बता दिया जो क्योटो प्रोटोकॉल की पार्टीज थी उनको सीएमपी बोलते हैं। और ये क्योटो प्रोटोकॉल का इंप्लीमेंटेशन वगैरह देखती है कैसे हो रहा है नहीं हो रहा है, ये लीगली बाइंडिंग होता है क्योटो प्रोटोकॉल, तो उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए क्या होता है, सीएमपी होता है। और जहां भी आपकी कॉप की पार्टी होगी, जो सीओपी होगा, वहीं पे ये लोग भी बैठेंगे सीएमपी वाले। जो लोग सीएमपी का पार्ट हैं, ठीक है, सॉरी, जो लोग कॉप का पार्ट हैं लेकिन सीएमपी का पार्ट नहीं है, वो भी वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन ऑब्जर्वर बन के रहते हैं वहां पे। इसी तरह सीएमए आता है, वो पेरिस एग्रीमेंट के पार्टीज हैं, तो जो भी सीओपी होता है उसमें पेरिस एग्रीमेंट वाले सीएमए वाले भी बैठते हैं, लेकिन वहां पे पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, लेकिन एज एन ऑब्जर्वर आ सकते हैं, ठीक है। अगर बात करें सीएमपी कौन सा था, तो सीएमपी था फिफ्टींथ वाला, और सीएमए कौन सा था, तो सीएमए वाला था वो टू वाला। पहला वाला जो हुआ था पिछले च-, तीन साल चल रहा था, वन टू थ्री, सीएमए वन के अंदर ही सीएमए वन, सीएमए टू, सीएमए थ्री चला, और अब सीएमए टू कौन सा है, ये जो अभी स्पेन मैड्रिड में हुआ था। अब कार्बन मार्केट की बात करेंगे। कार्बन मार्केट वाला जो टॉपिक है काफी छोटा सा है, one point two, one point two. Carbon market में क्या है कि जो पेरिस अग्रीमेंट हुआ था उसका एक आर्टिकल 6 है। आर्टिकल 6 में तीन सेपरेट मैकेनिज्म मेंशन्ड है जो कि वॉलंटरी कॉपरेशन से बनेंगे, ठीक है, फोर्सफुली नहीं है, लीगली नहीं है, वॉलंटरी कॉपरेशन से तीन तरह के मैकेनिज्म है क्लाइमेट के गोल अचीव करने के लिए। दो जो मैकेनिज्म है वो मार्केट बेस्ड है और थर्ड जो बेस्ड है वो क्या है, नॉन मार्केट बेस्ड अप्रोच है। तो उसकी ही फैक्ट देख लेते हैं। Carbon markets under the Paris agreement article 6 में मेंशन्ड है। मार्केट मैकेनिज्म में कौन से है, मार्केट मैकेनिज्म 1 और मार्केट मैकेनिज्म 2, और लास्ट वाला जो है वो non carbon based, sorry non market based mechanism है। तो जो मार्केट मैकेनिज्म 1 है वो इस आर्टिकल 6 के 6.2 में मेंशन्ड है। इसके हिसाब से एक कार्बन मार्केट बनाया जाना चाहिए जहां पे कंट्रीज जो हैं अगर अपना एमिशन का जो उनका मेंशन है आईएनडीसी के टारगेट में, अगर उससे भी कम एमिशन करें तो वो जो एमिशन जो उन्होंने कम किया है उसकी वैल्यू वो ट्रांसफर करके किसी और को बेच सकते हैं। कैसे होगा ये? मार्केट मैकेनिज्म 1 अलाउज, एक कार्बन मार्केट सेट करता है मार्केट मैकेनिज्म 1, फिर क्या होता है, which allows countries to sell any extra emission reduction. Reduction किया है, 10 करना था, रिडक्शन करना था और रिडक्शन आप मान लो आप 25 एमिट कर रहे थे और आपको बोला गया था कि आप रिडक्शन करो, आपने आईएनडीसी में लिखा था कि मैं रिडक्शन करके 20 कर दूंगा, लेकिन आपने जब रिडक्शन किया तो आपने देखा कि आपने तो 5 ही किया है, तो जो एक्स्ट्रा 15 हो गया रिडक्शन उसी को बोलते हैं एक्स्ट्रा एमिशन रिडक्शन, और इसको टेक्निकली क्या बोलते हैं, इंटरनेशनली ट्रांसफर्ड मिटिगेशन आउटकम। ये चाहो तो आप किसी और कंट्री को बेच सकते हो, भेज सकते हो कि मैंने इतनी बचत कर ली है, आप इसके बदले मुझे पैसा दे दो और आप चाहो तो इतना एमिट कर लो क्योंकि हमने तो टारगेट से ज्यादा काम किया है। इसी को बोलते हैं इंटरनेशनली ट्रांसफर्ड मिटिगेशन आउटकम और शॉर्ट में आईटीएमओ बोलेंगे। तो this is a voluntary direct bilateral cooperation between the country है। दो कंट्री के बीच में होता है, वॉलंटरी होता है और डायरेक्ट होता है। फोर्सफुली आप नहीं बोल सकते कि तुमने तो एमिशन में रिडक्शन कर लिया एक्स्ट्रा तो चलो अपना मुझे सर्टिफिकेट दो, फोर्सफुली नहीं करते हैं। इससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगा, वेरी ऑब्वियस सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगा और एनवायरमेंट की इंटीग्रिटी बची रहेगी, ट्रांसपेरेंसी रहेगा। The reporting requirements under Paris regime, transparency इसलिए रहेगा क्योंकि इसकी जो रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट है कि कौन कौन से कंट्रीज ने आपस में किया है, गलत किया है, सही किया है, उसकी जो रिक्वायरमेंट है रिपोर्टिंग की वो पेरिस रेजिम में मेंशन की हुई है। दूसरा है मार्केट मैकेनिज्म 2 जो कि इसके आर्टिकल 6.4 में मेंशन है। ये सेकंड मैकेनिज्म है that would create a new international carbon market. इसमें भी इंटरनेशनल कार्बन मार्केट एक बनेगा। इसमें क्या होगा, trading of emissions reductions created anywhere in the world by the public और प्राइवेट सेक्टर। यहां गवर्नमेंट ट्रेडिंग नहीं कर रही है, यहां पे कंपनीज ट्रेडिंग कर रही हैं, पब्लिक और private sector. This new market refer to as, इसको क्या बोलेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट मैकेनिज्म, एसडीएम। आप एसडीएम नहीं, ओके, सस्टेनेबल डेवलपमेंट मैकेनिज्म, ये बहुत फेमस वर्ड है, पहले से ही चला रहा है। Seeks to replace Kyoto protocol में क्या था, क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म। यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग बना लीजिए, क्योटो प्रोटोकॉल में भी इससे मिलता जुलता चीज था, उसकी डिटेलिंग पिछले लेक्चर में यहाँ नहीं करूंगा। उसको बोलते थे क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म। और यहाँ जो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के लिए इंटरनेशनल मार्केट बना रहे हैं कार्बन का, इसको बोलेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट मैकेनिज्म। देखिए एक्चुअली सस्टेनेबल इसलिए आ रहा है क्योंकि धीरे धीरे क्या किया गया है कि यूएन ट्रिपल सी के पर्पसेस को हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के साथ मर्ज किया जा रहा है धीरे धीरे, और दोनों मिलकर दुनिया का विकास करेंगे। इसीलिए एसडीएम यहाँ पे हम बोल रहे हैं जानबूझ के।
तो क्योटो प्रोटोकॉल का सीडीएम जो है वो अपने पेरिस वाले अग्रीमेंट के आर्टिकल 6 के 6.4 के एसडीएम से रिप्लेस करने की कोशिश की जा रही है। The delivery of an overall mitigation in global emissions is a key requirement of the SDM. जो एसडीएम बनेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट मैकेनिज्म, उसमें एक चीज है ओएमजीए, ये इसकी आपको डिलीवरी करनी पड़ेगी, ये आपको दिखाना पड़ेगा कि overall mitigation in global emission होना चाहिए, है ना, रिक्वायरमेंट है। ऐसा नहीं कि आप मिला जुला के बैलेंस करके उतना ही कर दे रहे हो जितना होना चाहिए था, नहीं, ओवरऑल एमिशन में रिडक्शन होनी चाहिए, जिसको बोलेंगे overall mitigation in global emission. Mitigation मतलब कम करना, आपको बताया है। ओएमजीज की, ओएमजीज की क्या है रिक्वायरमेंट है एसडीएम के लिए। ओएमजी भी ई भी है, आपको पहले ही बोल दिया कि ये सारे कार्बन मार्केट वॉलंटरी हैं, तो ओएमजीई भी वॉलंटरी है और न्यू एलिमेंट है, ये पेरिस एग्रीमेंट से आया है, ऑब्वियसली उसी का आर्टिकल में है। That takes carbon markets beyond the offsetting approaches of the existing markets like the CDM. Clean development mechanism में ऑफसेट ही करना था, इसमें कुछ उसके बियॉन्ड जा रहे हैं, इसलिए इसको ऐसा बोला है। ज्यादा डिटेल में मत जाइए, कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं थोड़ा भी समझ में आया तो चलता है इतना, बस सीडीएम को रिप्लेस कर दिया, एसडीएम आ रहा है, इतना जान लो। In contrast to direct bilateral cooperation under mechanism 1, mechanism 1 में क्या हो रहा था, डायरेक्ट बायलैटरल कॉपरेशन हो रहा था। This mechanism will be supervised by a body designated by the UN conference of the parties. यहाँ पे ढेर सारे चूंकि मार्केट प्लेयर्स हैं, आपस में बायलैटरल डोनेशन के बीच में बात नहीं हो रही है, तो इसमें बायलैटरल मैकेनिज्म की बात नहीं है, इसमें एक बॉडी होगी जो कि इसको सुपरवाइज करेगी इस मार्केट को, और वो अपॉइंट या डेजिग्नेट की जाएगी कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टी के द्वारा। Another unique set of this mechanism is mobilizing private sector to participate in climate. पहले ही बोला पब्लिक प्राइवेट दोनों आएंगे, तो प्राइवेट सेक्टर को भी पार्टिसिपेट करवाना है और उसके लिए उनको कई बार इंसेंटिव भी दिया जा सकता है। लास्ट टॉपिक है नॉन मार्केट अप्रोच, थर्ड वाला। आर्टिकल 6.8 में नॉन मार्केट अप्रोच है। It recognises non market approaches to boost mitigation, adaptation, finance, technology transfer and capacity building. Non market approach से यह सारी चीजें आपको की जानी है in situations where no trade is involve. अगर मैकेनिज्म 1 और मैकेनिज्म 2 नहीं चला, अगर मान लो मैकेनिज्म 1 और 2 नहीं चला, तो उन्हीं पर्पसेज को फुलफिल करने के लिए क्या पर्पसेज हैं, mitigation, adaptation, finance, technology transfer और कैपेसिटी बिल्डिंग करके आप चाहो तो एमिशन में ये कार्बन मार्केट कर सकते हो, लेकिन वहां पे ट्रेडिंग नहीं इन्वॉल्व होगी। This could involve similar activities to those under article 6.2, 6.4। जो पहले कर रहे थे हम मैकेनिज्म 1 2 एकदम उसी तरह का होगा, लेकिन इसमें ट्रेडिंग नहीं की जाएगी, बस इतनी बात है। तो क्या की जाएगी, नहीं की जाएगी, वो नहीं ज्यादा डिटेल में जाना है, बस इतना जानना है कि ट्रेडिंग नहीं की जाएगी। ये नॉन मार्केट बेस्ड अप्रोच है, इसका आर्टिकल 6.8 है। और मैकेनिज्म 1 और मैकेनिज्म 2 जो थे, मैकेनिज्म 2 का आर्टिकल 6.4 था और जो मैकेनिज्म 1 था उसका आर्टिकल क्या था, मेरे हिसाब से 6.2 था, है ना, लोड हो रहा है, हाँ, उसका आर्टिकल 6.2 था। ओवरऑल ये पेरिस क्लाइमेट डील के आर्टिकल 6 में है। तो इतना ही इसमें बताऊंगा। नेक्स्ट में मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो है पूरा ओजोन लेयर का डिप्लीशन शंकर आईएएस से कवर करा दूं आपको डिटेल में, और साथ ही साथ मैं आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बता दूं। फिर उसके बाद एक और लेक्चर आएगा जिसमें इसके मिसलेनियस टॉपिक जो है क्लाइमेट वाले वो करके हम लोग 16 पेज तक फिनिश कर लेंगे। तो दैट्स इट। पढ़ाई करते रहिए, इस लेक्चर को देखिए और आपको ठीक लगे तो कमेंट करिए और बेल आइकन जरूर दबाएं, वो एकदम रिक्वायरमेंट है। Thank you, please take care.